तो दोस्तों, बीते कुछ हफ्तों के अंदर भारत के दोनों एयरक्राफ्ट कैरियरों को लेकर काफी अधिक चर्चा हुआ और इस चर्चा का विषय था अरबियन सी में दोनों एयरक्राफ्ट कैरियरों को एक साथ देखे जाना। दोस्तों, भारत की तरफ से दोनों एयरक्राफ्ट कैरियरों को एक साथ एक ही जगह में डिप्लॉय करके ये दिखा दिया गया है कि भारत के दोनों एयरक्राफ्ट कैरियर तैयार है और दुश्मन के किसी भी तरीके का हरकतों का जवाब दे सकता है। पर इन दोनों एयरक्राफ्ट कैरियरों को अगर देखा जाए तो बीते कुछ हफ्तों में सबसे अधिक चर्चा का विषय भारत की indigenous aircraft carrier INS Vikrant ही बना। पर वहीं पे अगर INS Vikramaditya को भी देखा जाए तो ये किसी भी तरीके से भारत के स्वदेशी इंडिजीनियस एयरक्राफ्ट कैरियर से ताकत में कम नहीं है और इसी कारण की वजह से विक्रमादित्य को भी इंडियन नेवी के प्राइड के रूप में देखा जाता है। पर क्या आप लोगों को पता है कि पिछले ढाई साल तक विक्रमादित्य एयरक्राफ्ट कैरियर ऑपरेशनल नहीं था और ये कुछ दिन पहले जब इस एयरक्राफ्ट कैरियर को INS vikrant के साथ देखा गया था, ये असल में ढाई साल के बाद इस जहाज का कमबैक था। अब दोस्तों, बताया जा रहा है कि ये ढाई साल असल में ये जहाज रिपेयर से गुजर रहा था और ढाई साल के बाद खाली जहाज का कमबैक नहीं हुआ है, बल्कि आने वाले कुछ हफ्तों के अंदर इस जहाज में नए दो M S sixty R Romeo helicopter को भी डिप्लॉय किया जाएगा। मतलब रशियन मेड एयरक्राफ्ट कैरियर के ऊपर अब अमेरिकन मेड हेलीकॉप्टर ऑपरेट होगा। रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो अमेरिका के दौरे पे जाने वाले हैं, उस दरमियान ही अमेरिका के द्वारा भारत को दो M S sixty R Romeo हेलीकॉप्टरों का डिलीवरी किया जाएगा। अब दोस्तों, इन दो हेलीकॉप्टरों के डिलीवरी के साथ भारत के पास total state of the art पांच एम एस सिक्सटी हेलीकॉप्टर होगा। हालांकि दोस्तों, अगर बीते ढाई साल को देखा जाए तो कोविड महामारी के बाद इंडिया के ये एकमात्र ऑपरेशनल एयरक्राफ्ट कैरियर को तब एक फायर के इंसिडेंट और दो रिफिट के इंसिडेंट से गुजरना पड़ा, जिसके लिए ये एयरक्राफ्ट कैरियर ढाई साल तक ऑपरेशनल नहीं था। और दोस्तों, ये जो ढाई साल का समय था ये भारत के लिए काफी क्रिटिकल समय था, क्योंकि तब ना INS vikrant तैयार हुआ था और ना ही INS Vikramaditya ऑपरेशनल था। पर दोस्तों, जब ये एयरक्राफ्ट कैरियर कमबैक हुआ तो ये एक तरीके से एक मेगा कमबैक था, क्योंकि एक ही समय पे दो एयरक्राफ्ट कैरियर ऑपरेशनल है और दोनों एयरक्राफ्ट कैरियर ही भारत एक ही साथ डिप्लॉय कर सकता है। दोस्तों, ये दो एयरक्राफ्ट कैरियर के एक साथ देखे जाना इसीलिए भी एक महत्वपूर्ण घटना है, क्योंकि इसके साथ साथ भारत चाइना को पछाड़ते हुए दो एयरक्राफ्ट कैरियरों को एक साथ ऑपरेट करने वाला एक देश बन गया है, जबकि चाइना अभी भी मुशक्कत कर रहा है कि दो एयरक्राफ्ट कैरियरों को कैसे एक साथ ऑपरेट करवाया जा सके। हालांकि यहाँ पे आप लोगों को यह भी जान के रखना चाहिए कि चाइना के पास दो ऑपरेशनल एयरक्राफ्ट कैरियर है और तीसरे एयरक्राफ्ट कैरियर को भी चाइना के द्वारा लॉन्च कर दिया गया है, लेकिन फिर भी चाइना दोनों एयरक्राफ्ट कैरियरों के ऑपरेशनल कैपेबिलिटी को लेकर मुशक्कत कर रहा है। और हाल ही में कुछ सैटेलाइट इमेजों में यह भी जानकारी दिया गया है कि किस तरीके से चाइना के एयरक्राफ्ट कैरियर के जो डेक है उसमें बड़े बड़े दरार है और इस दरारों को चाइना के द्वारा छुपाया जा रहा है। बेसिकली दोस्तों, चाइना के तरफ से अन्य देशों के टेक्नोलॉजी को चुरा के अपने एयरक्राफ्ट कैरियर को तो बनाया गया, लेकिन चाइना उस तरीके से एयरक्राफ्ट कैरियर को नहीं बना सका जिस तरीके से मजबूत इसे होना चाहिए था। भारत की तरफ से हालांकि चाइना से पहले एयरक्राफ्ट कैरियर के निर्माण का काम शुरू किया गया था और चाइना के बाद ये एयरक्राफ्ट कैरियर ऑपरेशनल हुआ है, लेकिन दोस्तों लंबे समय लगाने के बावजूद भारत की तरफ से एक परफेक्ट और एक ताकतवर तरीन एयरक्राफ्ट कैरियर को बनाया गया है, जो केवल मात्र एयरक्राफ्टों को ही कैरी नहीं करेगा बल्कि बड़े हथियारों से भी लैस होगा, जो अपने आप का सुरक्षा करने के साथ साथ दुश्मन के ऊपर हमला भी कर पाएगा। दोस्तों, भारत के द्वारा अपने दोनों एयरक्राफ्ट कैरियर INS vikrant और विक्रमादित्य के ऊपर ताकतवर से ताकतवर तरीन हथियारों का डिप्लॉयमेंट किया जा रहा है, जिनमें फाइटर एयरक्राफ्ट के विंग के रूप में फ़िलहाल तो मिग 29 के और के सीरीज़ के एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल होगा, जबकि आने वाले समय में इसमें राफेल या एफ़ एटीन सुपर हॉर्नेट जैसे एयरक्राफ्टों का भी डिप्लॉयमेंट हो सकता है। पर उससे पहले भारत के द्वारा M S sixty R Romeo हेलीकॉप्टरों का डिप्लॉयमेंट किया जा रहा है, जो कि दुनिया के सबसे ताकतवर तरीन एंटी सबमरीन वॉरफेयर हेलीकॉप्टर है। भारत टोटल ऐसे चौबीस हेलीकॉप्टरों को परचेस किया है और दोस्तों इन हेलीकॉप्टरों का डिप्लॉयमेंट दोनों एयरक्राफ्ट कैरियरों के अलावा भारत के द्वारा अपने बड़े बड़े डिस्ट्रॉयरों के ऊपर भी किया जाएगा, ताकि चाइना के जो सबमरीन है वो इंडियन ओशन के अंदर प्रवेश ही ना कर सके। दोस्तों INS vikrant और INS Vikramaditya दोनों एयरक्राफ्ट कैरियरों को अगर देखा जाए तो इसमें अन्य हथियार के रूप में INS vikrant में बत्तीस ऐसे वर्टिकल लॉन्चिंग सेल है, जो कि Barak eight surface to air मिसाइलों से लैस है, जो कि 100 किलोमीटर दूर तक टारगेटों को निशाना बना सकता है, जबकि इसके अलावा चार 76 मिलीमीटर के डुअल पर्पस कैनन और चार A K six thirty close in weapon system भी है। INS Vikramaditya में भी इसी तर्ज पे हथियारों को लगाया गया है, जिसमें बताया जा रहा है कि 38 ऐसे वर्टिकल लॉन्चिंग सिस्टम है जो बराक वन और बराक एट जैसे मिसाइलों से लैस है और चार A K six thirty close in weapon system है। दोस्तों, दोनों एयरक्राफ्ट कैरियर के आकार और वज़न भी लगभग लगभग एक ही जैसा है, जिसके कारण दोनों एयरक्राफ्ट कैरियरों की क्षमता में भी ज़्यादा अंतर नहीं है। हालाँकि भारत के INS vikrant aircraft carrier अत्याधुनिक सेंसर्स, रेडार और अत्याधुनिक टेक्नोलॉजी से लैस है और ये INS Vikramaditya से और अधिक समय तक ऑपरेट हो सकेगा। कुल मिला के दोस्तों, साल 2020 के बाद साल 2023 में INS Vikramaditya के कमबैक एक बहुत बड़ा खबर है, जो कि भारत के दोनों पड़ोसियों के लिए ही बड़ा मैसेज है और इन्हें अभी से ही इस मैसेज को समझते हुए सुधर जाना चाहिए।